This news is brought to you by Bhushan Jewellers Solan.
पूर्व स्वास्थ्य मंत्री Vipin Parmar ने बुधवार को विधानसभा अध्यक्ष का पदभार ग्रहण कर लिया। बजट सत्र के दूसरे दिन मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर व तीन अन्य मंत्रियों ने उनके नाम का प्रस्ताव रखा, जिसे ध्वनि मत से पारित कर दिया गया और इस प्रकार Vipin Parmar प्रदेश के सत्रहवें विधानसभा अध्यक्ष के पद पर नियुक्त हुए। नए अध्यक्ष ने कहा कि वह पहली बार न्याय की इस कुर्सी पर बैठे हैं और पूर्व पीठासीन अधिकारियों का अनुसरण करते हुए हिमाचल को शिखर की ओर ले जाने का हर संभव प्रयास करेंगे। मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने उन्हें नए दायित्व के लिए बधाई और शुभकामनाएँ देते हुए कहा कि प्रदेशवासियों व व्यक्तिगत तौर पर उनके लिए ये खुशी की बात है। उन्होंने कहा कि स्वास्थ्य मंत्री के रूप में भी उन्होंने बेहतरीन कार्य किया है। हिम केयर और सहारा जैसी महत्वाकांक्षी योजनाएँ उनके द्वारा आरंभ की गई, जिसका प्रदेश के लाखों लोगों को लाभ मिला।
पहले तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि मैं पार्टी का जहाँ पर भी पहुँचा हूँ, जो भी जिम्मेवारी दी है, उसकी पृष्ठभूमि में मेरे पास कार्यकर्ता का भाव है, फीलिंग ऑफ कार्यकर्ता। और मैंने कभी किसी पद के लिए, कभी किसी प्रतिष्ठा के लिए कभी काम नहीं किया। और एक कार्यकर्ता के नाते जब जब मुझे संगठन ने, सरकार ने जिम्मेवारी दी, उसको मैंने अपनी सामर्थ्य, हिम्मत, धैर्य और समझ के अनुसार काम किया है। स्वास्थ्य विभाग में मैंने काम किया और जैसा संगठन ने, सरकार ने, केंद्रीय नेतृत्व और प्रदेश के नेतृत्व ने तय किया, मुझे इस विधानसभा का अध्यक्ष बनने का परम सौभाग्य प्राप्त हुआ है। और मैंने आज विधानसभा में भी अपनी बात को बड़े तथ्यात्मक रूप से आप सभी के सामने रखा है कि मैं उस स्थान पर बैठा हूँ जहाँ न्याय की ज़रूरत है, संरक्षण की ज़रूरत है, और उस स्थान को सुशोभित करने की कोशिश करूँगा जहाँ पर सत्ता पक्ष और विपक्ष के सुझाव, सत्ता पक्ष की उपलब्धियाँ और विपक्ष के सुझावों को उस दिशा में लेकर के जाऊँ जहाँ पर उन परंपराओं को हम आगे बढ़ा सकें, जीवित रख सकें। मेरे पूर्व, मेरे से निवर्तमान अध्यक्षों ने भी उस दिशा में काम किया है। और मैंने अपने विधानसभा के धन्यवाद प्रस्ताव में भी कहा कि हिमाचल प्रदेश के तमाम जितने मुख्यमंत्री रहे, उन्होंने भी उस गौरवमयी पलों को या अपने कार्यकाल को उस दिशा में आगे बढ़ाने की कोशिश की कि शिखर की ओर बढ़े हिमाचल प्रदेश। तो मैं उसमें अपने आप को उस महायज्ञ में मैं भी एक कार्यकर्ता और अध्यक्ष के रूप में अपनी आहुति डालूँगा।
उसमें सत्ता पक्ष और विपक्ष दोनों का सामंजस्य बिठाने की कोशिश करूंगा और हम आगे बढ़ें। चर्चाएं भी होंगी, विचार विमर्श भी होंगे, तलखी भी होगी, भावुक भावुकता भरे क्षण भी आएंगे, पर मैंने कहा है कि वाणी व्यवहार वो बोलना चाहिए, उसके लिए मैं प्रयास करूंगा। ये कहा है कि ये जितने अठासठ लोग चुने हुए, हाजिरी भी ज़्यादा है, इसलिए तरुणाई भी है और जब नौजवान होते हैं तो कई प्रकार के भाव विभोर या कई प्रकार की बातें उनके मस्तिष्क में चलती रहती हैं, उनको भी रखने का यहाँ पर एक उचित स्थान है। आ, मैंने मैं बार बार कहता हूँ कि कई बार बात संवाद चर्चा में हम भावुक हो जाते हैं, सीमाओं को लांघ देते हैं और जब सीमाओं को हम लांघ देते हैं तो उसके कारण तलखी पैदा होती है। ये शायद उस कुर्सी पर बैठ करके किसी को हम आदेश निर्देश नहीं दे सकते। सभी बहुत सीनियर, मेरे से भी सीनियर यहाँ पर सम्माननीय सदस्य हैं, इसलिए चुनौती यही रहती है कि आ, सदन का माहौल अनुकूल बना रहे, हम ज़्यादा से ज़्यादा समय आ, सत्ता पक्ष अपनी बात रखता है, विपक्ष को अपना बात रख, रखने का समय मिले, यही मैं कहना चाहता हूँ। ये काम है उनको मैं पूरा करूँगा।
सर सर आपके संबोधन
का मैंने ये कहा कि जो भी विधायक है वो अपने उस अहं अहम को या अहंकार को वो बाहर परिसर में ही छोड़ करके आए, एक तो मैं ये कहना चाहता हूँ। और दूसरा अपने कपट की बात है कि यहाँ पर कोई स्कोर सेटल करने के लिए नहीं आते हम, यहाँ पर किसी प्रकार की स्कोर को सेटल करने के लिए नहीं आते।
कपट की बात।
इसलिए कपट का अभिप्राय मेरा ये है कि आ, हम किसी तरीके से किसी के ऊपर ओवरकम करने की कोशिश ना करें, ना छल ना कपट, हम स, हम साधारण भाषा में अपनी बात को रखें, ये मैं कहना चाहता हूँ।
हिमाचल दस्तक वेब टीवी के लिए शिमला से सतीश शर्मा।